Hello my dear students, welcome back to my YouTube channel. Dear students, अगर आप क्लास टेंथ में हैं तो मैं लेकर आया हूं मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आपको क्लास टेंथ English Grammar के टॉप टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट दस सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण सेंटेंसेस हम करवाएंगे एक्टिव और passive voice के। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि दो नंबर का एक प्रश्न एक्टिव और passive voice class tenth की बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है। तो स्टूडेंट्स, अगर आप टेंथ में हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में दस सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण, दस सबसे टॉप टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट, दस सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण एक्टिव एंड passive voice को हम इस वीडियो में देखने वाले हैं स्टूडेंट्स। तो इस वीडियो को स्किप मत करना, ठीक है प्यारे बच्चों, और वीडियो को अंत तक जरूर देखना, ठीक है। तो चलिए अपने टॉपिक पर चलते हैं और पहला सेंटेंस लेते हैं। तो पहला स्टूडेंट्स है, पहला प्रश्न है स्टूडेंट्स कि can you solve this problem, ठीक है, can you solve this problem. तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इसको passive में चेंज करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ठीक है प्यारे बच्चों, जो ऑब्जेक्ट होता है उसको हमको सब्जेक्ट बनाना होगा। लेकिन यहां पर वाक्य किससे शुरू किया गया है, कैन से शुरू किया गया है। और कैन क्या होता है, will, shall, will, shall, can, could, may, might, would, should, ये सारे आपके मॉडल वर्ब होते हैं प्यारे बच्चों। और जब मॉडल वर्ब आता है तब passive में किसका प्रयोग करेंगे हम लोग, बी का प्रयोग कर देंगे। जहां पर मॉडल वर्ब आएगा can, could, may, might, would, should, ठीक है, जो भी मॉडल वर्ब आएगा तो हम बी का प्रयोग कर देंगे। और यहां पर देखो क्वेश्चन मार्क लगा है, मतलब यह प्रश्न क्या है, इंट्रोगेटिव में है प्यारे बच्चों, और कैन से शुरू किया गया है, तो कैन का ये हमारा कैन ही रह जाएगा, ठीक है प्यारे साथियों, कैन का कैन ही रह जाएगा। अब हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, दिस प्रॉब्लम है ना, तो इस दिस प्रॉब्लम को हम पहले लिख लेंगे, तो हो जाएगा कैन दिस प्रॉब्लम. समझ में आ रही बात। अब इसके बाद यहां मॉडल वर्ब है तो सब्जेक्ट के बाद, क्योंकि ये दिस प्रॉब्लम यहां सब्जेक्ट बन रहा है, तो इसके बाद अब क्या लग, क्या लग जाएगा, यहां पर बी का प्रयोग हो जाएगा। अब फिर चाहिए वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो सॉल्व का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, सॉल्व्ड हो जाएगा, ठीक है प्यारे साथियों। उसके बाद हम क्या लगा देंगे, बाई लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या लगा देंगे, बाई, और क्या बचा, यू, तो यू लिख के और क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए, ठीक है प्यारे साथियों। तो इस तरीके से पहला प्रश्न जो कि बहुत महत्वपूर्ण था आपका बन गया। दूसरा है I know him very well, I know him very well, ठीक है प्यारे साथियों। जब आपका वर्ब नो तथा ऑब्लिक हो तब वहां पर बाई के जगह पर टू का प्रयोग कर देना, ठीक है प्यारे साथियों। किसका प्रयोग करोगे, बाई के जगह पर टू का प्रयोग करना है। कब, जब आपका जो है वर्ब क्या होगा, नो होगा और, और ऑब्लिक होगा, ठीक है, नो होगा और ऑब्लिक होगा, तब आप किसका प्रयोग करेंगे, तब आप बाई के जगह पर टू का प्रयोग करेंगे। जैसे देख लीजिए, नो हो जाए या तो नो हो, के एन ओ डब्ल्यू नो हो, या क्या हो जाए, ऑब्लिक हो जाए ओ वी एल आई जी। अगर ये दो वर्ब आता है तब बाई नहीं लगेगा, तब क्या लगेगा प्यारे साथियों, अगर नो और ऑब्लिक आएगा तब टू लगेगा, बाई का प्रयोग नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो अब यहां पर I know him, ये हिम आपका ऑब्जेक्ट है, तो आगे आके क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा। यहां वर्ब का देखना है, वर्ब कौन से फॉर्म में है, तो वर्ब यहां फर्स्ट फॉर्म में है। अब फर्स्ट फॉर्म में है, अगर आपका वर्ब फर्स्ट फॉर्म में है तो passive voice में इज एम आर में से एक लिख देना। क्या लिख देना, एच बी में इज एम आर में से आपको एक लिखना है। अगर वर्ब का क्या है, वर्ब फर्स्ट फॉर्म में है, तो हिम का क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा, और ही एक वचन है ना, तो एक वचन के साथ क्या लगाओगे, इज लगा दोगे। और नो का थर्ड फॉर्म क्या होता है, नोन होता है। ठीक है, ही इज नोन। अब क्या छोड़ा था यहां पर, इसको ले लीजिए, very well, he is known very well to me, to. अब यहां पर नो है ना, बाई नहीं लगेगा। ठीक है प्यारे साथियों, he is known, he is known very well to me, ये बन गया आपका दूसरा सेंटेंस। ठीक है, चलिए तीसरे सेंटेंस पे चलते हैं प्यारे साथियों। करे the boys called him a hero. अब यहां पर आपको पहचानना है कि वर्ब कौन सा फॉर्म में है, ये कॉल्ड बताओ सेकंड फॉर्म में है या थर्ड फॉर्म में। ठीक है, नहीं पहचान पाओगे अगर बीच में एच बी ना हो। अगर बीच में देखो सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में अगर एच बी है, अगर एच बी है तो ये थर्ड फॉर्म होगा, और अगर एच बी नहीं है तो इस, तो सेकेंड फॉर्म होगा। अगर एच बी नहीं है तो सेकेंड फॉर्म, अगर एच बी है हेल्पिंग वर्ब है तो थर्ड फॉर्म। यहां देखो हेल्पिंग वर्ब है नहीं है ना, हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो ये वर्ब का कौन सा फॉर्म है, सेकेंड फॉर्म। और जब सेकेंड फॉर्म आवे तब आपको passive में वाज या वर लगाना होगा। अगर एक्टिव में क्या आवे, सेकंड फॉर्म आवे तो passive में क्या लिखोगे, वाज या वर में से आपको एक लिखना पड़ेगा passive voice में। ठीक है, तो चलिए अब आप लिखिए the boys called him a hero. तो अब हम सबसे पहले अ हीरो को ले लेंगे। ठीक है प्यारे साथियों, अ हीरो को हमने ले लिया। एक हीरो की बात कर रहा है तो सिंगुलर नंबर हो गया was, a hero was called का थर्ड फॉर्म कॉल्ड ही होगा। अब यहां पर जो प्रोनाउन बचेगा उससे पहले हम टू लगाएंगे, तो a hero was called to him. अब क्या बचा, by the, by the boys. ये बन गया आपका सेंटेंस। ठीक है साथियों, चलिए अगले सेंटेंस पर चलते हैं। कह रहा have you posted my letter, यहां भी देखो क्वेश्चन मार्क लगा है, मतलब प्रश्न आपका क्या है, और हैज हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा है। हैज हैव अगर आएगा हमेशा जान जाइएगा वर्ब का थर्ड फॉर्म है। अगर हैज हैव आता है, हैज हैव हैड आता है तो वर्ब का कौन सा फॉर्म होगा, वो सीधा वर्ब का थर्ड फॉर्म ही होगा प्यारे साथियों।
तो इंट्रोगेटिव है तो माई लेटर यहाँ पर सिंगुलर है तो ये हैव बदल के क्या हो जाएगा, हैज हो जाएगा, हैज माई लेटर। और अगर वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा तो सब्जेक्ट के बाद आपको बीन लगाना पड़ेगा। तो हैज माई लेटर, अब उसके बाद क्या लिखोगे, हैज माई लेटर, उसके बाद लगाओगे बीन। अब पोस्टेड का पोस्टेड ऑलरेडी तुम्हारा थर्ड फॉर्म है, तो has my letter been posted by क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा, और क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए, बन गया आपका। ठीक है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है भैया, Tulsidas has written the Ramcharitmanas. तो सबसे पहले हम क्या लिख देंगे, रामचरितमानस। देखो हैज हैव है ना, हैज हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा, और जब थर्ड फॉर्म आएगा तब passive voice में बीन लगाना होगा। ठीक है प्यारे साथियों, अगर जो बच्चे active passive नहीं पढ़े हैं तो हमारी वीडियो पड़ी हुई है इस यूट्यूब चैनल पर, active passive के तीन चार पार्ट में है, शुरू से एकदम जीरो से हीरो बन जाइए, active passive पढ़ लीजिए पूरा, बहुत ही आसान ट्रिक के साथ पढ़ाता हूं। ठीक है, तो द रामचरितमानस को पहले लिख लीजिए प्यारे साथियों, तो हो जाएगा द रामचरित, रामचरितमानस, द रामचरितमानस। ठीक है, अब हैज हैव है ना, तो रामचरितमानस सिंगुलर नंबर है तो यहाँ क्या हो जाएगा, हैज हो जाएगा। ठीक है, तो द रामचरित हैज, उसके बाद क्या हो जाएगा, बीन लग जाएगा, और रिटर्न का रिटर्न ऑलरेडी थर्ड फॉर्म में है। तो the Ramcharitmanas has been written by, by कौन लिखा है, ऑब्जेक्ट आपका सब्जेक्ट, अब ऑब्जेक्ट बन जाएगा तुलसीदास हो जाएगा, फुल स्टॉप हो जाएगा। ठीक है, अगला ये डबल ऑब्जेक्ट वाले वाक्य हैं भैया, यहाँ एक ऑब्जेक्ट और दूसरा ऑब्जेक्ट। तो doctor Ranjana teaches us science, तो साइंस को पहले ले लीजिए, दोनों से, इससे भी बन जाएगा, इससे भी बन जाएगा, दोनों सही है प्यारे साथियों, इस बात को याद रखना। तो हो जाएगा साइंस, यहाँ वर्ब का टीचर्स लगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और जब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा तो इज एम आर लगाओगे, तो साइंस एक वचन है तो यहाँ क्या लग जाएगा, इज लग जाएगा। साइंस इज और टीट का टीचर्स का क्या हो जाएगा, टॉट हो जाएगा। तो साइंस इज टॉट, अब यहाँ क्या बचा, अस, और इससे पहले आपको टू लगाना होगा प्रीपोजिशन। तो science is taught to us by, by कौन, doctor Ranjana, doctor Ranjana, full stop. ठीक है प्यारे साथियों, बात समझ में आ रही है ना। इसी तरीके से आपको करना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक्टिव और पैसिव, इस चीज को आप समझ लीजिएगा प्यारे साथियों। सीधा सीधा एग्जाम्पल परीक्षा में आपको मिलने वाला है। चलिए अगला सेंटेंस देखते हैं। कि माई सर्वेंट कैन, यहाँ देखो मॉडल वर्ब लगा है, can, could, may, might, would, should, will, shall आएगा, तब आपको किसका प्रयोग करना है, बी का प्रयोग करना है। ठीक है, तो योर योर लेटर है, योर लेटर को पहले ले लो तो हो जाएगा योर लेटर, और कैन का कैन ही रहेगा, उसके बाद क्या लग जाएगा, बी लग जाएगा। तो योर लेटर कैन बी, और पोस्ट का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, पोस्टेड। उसके बाद कौन बचा, माई सर्वेंट, तो लिख दीजिए माई सर्वेंट।
आपका बन गया। ठीक है, अगला आठवां, the teacher punished the naughty boy. यहां देखो ईडी लगा है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं, सेकंड और थर्ड नहीं पहचान पा रहे हो क्योंकि सेकंड थर्ड दोनों एक ही होता है पनिश्ड का। तो देखो बीच में एच भी दिया गया, हेल्पिंग वर्ब दिया गया, हेल्पिंग वर्ब नहीं दिया गया, मतलब ये वर्ब का कौन सा फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है। ठीक है, तो द नॉटी बॉय को पहले लिख लो, तो हो जाएगा the naughty boy, the naughty boy. अब बॉय है एक वचन है तो या वाज लग जाएगा, अगर सेकंड फॉर्म आएगा तो पैसिव में क्या लिखोगे, वाज या वर। तो the naughty boy was punished, the naughty boy was punished किसके द्वारा, बाय द टीचर। ठीक है, चलिए अगला, अगला है she has to decide the matter, she has to decided, sorry decide the matter. अब यहां पर देखो टू लगा दिया गया, उससे पहले ये इन्फिनिटिव आ गया। ये देखो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म से पहले क्या है, टू लग गया है, टू। अब ये इन्फिनिटिव वाला है, तो ऐसे वाक्य जिनमें हेल्पिंग वर्ब, ये हेल्पिंग वर्ब है बेटा, ऐसे वाक्य जिनके हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब, मेन वर्ब के पहले क्या लगा हो, टू लगा हो, ठीक है, टू का प्रयोग किया गया हो, तो उन्हें पैसिव में बदलते समय क्या करेंगे, पैसिव में बदलते समय इस टू के बाद आपको बी लगा देना है। ठीक है, इस टू के बाद क्या लगा देना है, बी लगा देना है। तो चलिए देखिए कैसे बनेगा इसको। ठीक है प्यारे साथियों, देख लेते हैं ये कैसे बनेगा। तो हो जाएगा द मैटर को हम लोग पहले लिख लेंगे, तो हो जाएगा द मैटर, ठीक, द मैटर हो गया। अब क्या है, यहां पर हैज है तो हैज लिख दो, द मैटर हैज, और उसके बाद टू, यही टू रहेगा, और इसी टू के बाद क्या लगाना है आपको, इसी टू के बाद आपको बी लिख देना है। ठीक है, इसी टू के बाद क्या लिखना है, बी लिख देना है। कह रहा है नियम इसका कहता है सेंटेंस का कि ऐसे वाक्य जिन पे हेल्पिंग वर्ब के बाद, हेल्पिंग वर्ब के बाद और मेन वर्ब से पहले क्या दिया गया हो, टू दिया गया हो, तो इस टू को, इस पैसिव, ऐसे वाक्यों को पैसिव वॉइस बदलते समय टू के बाद बी ई बी का प्रयोग कर देते हैं। ठीक है, तो हमने कर दिया। द मैटर हैज टू बी, और डिसाइड का क्या हो जाएगा, डिसाइडेड हो जाएगा, बाई बाई, और सी का क्या हो जाएगा, हर हो जाएगा। ठीक है प्यारे साथियों, प्रश्न नंबर दस है आपका, कह रहा he has written a novel, he has written a novel. ये आप सबके लिए हार्ड वर्क है, होमवर्क नहीं है, हार्ड वर्क है। आप लोग इसको बना के और कमेंट बॉक्स में मैसेज करेंगे, हम देखते हैं कि कितने बच्चों का सही जाता है। ठीक है प्यारे साथियों, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही अच्छे अच्छे टॉपिक हम लेकर आएंगे, और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद।